Hello students welcome back to my channel. Mutual fund इस चैप्टर की सीरीज चल रही है। ऑलरेडी इस चैप्टर के बेसिक्स हम लोग पहले वाले वीडियोस में कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस अब तक नहीं देखे तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वरना मैं उसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बात करें इस वाले वीडियो की, तो इस वाले वीडियो में हम लोग एक सिमिलर एग्जाम्पल सॉल्व करने वाले हैं जो हमने पहले वाले वीडियो में किया था। ठीक है, तो एक काम करते हैं, डायरेक्टली एग्जाम्पल में जाते हैं। तो ये रहा हमारा एग्जाम्पल जो हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। ये बिल्कुल सिमिलर है पहले वाले वीडियो की तरह। मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को पॉज कर ले और ये वाला एग्जाम्पल पहले खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें, एटलीस्ट दो तीन एंट्रीज पास कर ले, उसके बाद आके आप चेक करें कि आपने जो एंट्रीज पास की है क्या वो राइट है या रॉन्ग। ठीक है, तो एक काम करते हैं, आगे बढ़ते हैं। मैं आप लोग के लिए क्वेश्चन रीड कर लेता हूँ। क्वेश्चन में क्या बोला है? क्वेश्चन में बोला है the investment portfolio of a M A mutual fund. ठीक है, the investment portfolio of M A mutual fund scheme includes two lakh shares of H limited. ठीक है, एक Mutual Fund है जिसके पास दो लाख शेयर्स है एच लिमिटेड के एंड 1.6 लैक्स मतलब एक लाख साठ हजार शेयर्स है सी लिमिटेड के। ठीक है, एक्वायर्ड ऑन, कभी खरीदा था? फर्स्ट अप्रैल 2017 को खरीदा था। आगे बोला था cost of H shares is rupees twenty. हमने जो एच लिमिटेड के शेयर्स खरीदे वो बीस रुपए में खरीदे थे, while that of C for rupees thirty. ठीक है, तो हमने क्या किया, सबसे पहले uh, दो शेयर्स परचेज किए अलग अलग कंपनी के, एक एच कंपनी के, एक सी कंपनी के। ठीक है, फिर आगे क्या बोला है, the market value of these shares at thirty first March, thirty first March को जब साल खत्म हो रहा था तो जो ट्वेंटी रुपीज़ का था वो नाइनटीन रुपीज़ का हो गया और जो थर्टी का था वो थर्टी टू का हो गया। एक की वैल्यू बढ़ गई, एक की वैल्यू कम हो गई रिस्पेक्टिवली। आगे बोला है ऑन थर्टी फर्स्ट मई two thousand eighteen को हमने क्या किया, both the companies were disposed of. Dispose of कर दिया मतलब सेल कर दिया। एक को बेचा अठारह पचास और दूसरा वाला जो शेयर है उसको हमने बेचा है थर्टी थ्री फिफ्टी पर सी शेयर्स लिमिटेड। ठीक है, तो एक को हमने बेच दिया 18.5 में, एक को बेच दिया 33.5 में। आगे बोला show accounting entries in the books of mutual fund. Mutual fund की बुक्स में जर्नल एंट्री पास करना है। देखो जर्नल एंट्री तो सिर्फ दो ही है, पहले मैंने परचेज किया, फिर मैंने क्या किया, सेल किया। देखो परचेज कब किया है, परचेज करने का डेट दिया है हम लोगों को फर्स्ट अप्रैल 2017। ठीक है, और जो सेल हमने किया है ना, वो सेल कब कर रहे हैं हम लोग, सेल कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट मई 2018। इन दोनों डेट्स के बीच में एक डेट आता है, वो है थर्टी फर्स्ट मार्च 2018, बिकॉज यहाँ पर यह हमारा ईयर एंड का डेट है। एंड आपको पता है अगर हमने परचेज किया है तो ईयर एंड पे हमको वैल्यू करना पड़ता है जो भी, जैसे यहाँ पर दिया ना हम लोग को थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट दिया 1932, तो ये जो नोशनल लॉस है ये एक्चुअल लॉस नहीं होता है, ये हम लोग सिर्फ अज्यूम कर रहे हैं कि अगर आज के आज सेल करते तो मेरे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी आती। ठीक है, एक की वैल्यू कम हो रही थी, एक की वैल्यू बढ़ रही थी। तो पहले हम लोग परचेज की एंट्री पास करेंगे, उसके बाद ये जो ईयर एंड में एक में लॉस हो रहा है तो लॉस में अलग से एंट्री होगी और जिसमें प्रॉफिट होगा प्रॉफिट में अलग से एंट्री होगी। आपको पता है जो लॉस होगा वो हम लोग कहाँ ट्रांसफर कर देते हैं, पीएफडी में, और जो प्रॉफिट होता है वो कहाँ जाता है, अनरियलाइज्ड एप्रिसिएशन रिजर्व अकाउंट में। ठीक है, ओके, सो एक काम करते हैं, डायरेक्टली जर्नल एंट्री में जाते हैं। यह रहा हमारे जर्नल एंट्री का फॉर्मेट, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ journal entries in the books of M A mutual fund, ठीक है, M A mutual fund, short में एम एफ लिख देता हूँ मैं। यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा डेट, यहाँ पर आ जाएगा पर्टिकुलर्स, यहाँ पर डालेंगे हम लोग एल एफ, यहाँ पर आएगा डेबिट, यहाँ पर आ जाएगा क्रेडिट, ठीक है। अच्छा, सबसे पहली एंट्री जो हम लोग करने वाले हैं वो होने वाला है इन्वेस्टमेंट परचेज करने का, जो हमने परचेज किया है फर्स्ट अप्रैल 2017 को। इन्वेस्टमेंट परचेज करेंगे तो इन्वेस्टमेंट हमारे पास आएगा। तो जर्नल एंट्री क्या है, जर्नल एंट्री है investment in H limited shares, पूरा लिखना है, अकाउंट डेबिट, फिर से और एक इन्वेस्टमेंट हमने परचेज किया है तो इन्वेस्टमेंट इन सी लिमिटेड, ठीक है, C limited shares account debit to bank account. ये हो गया हमारा फर्स्ट जर्नल एंट्री, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है मेरे गाइस, ठीक है। तो इसका नरेशन क्या आएगा, बीइंग इन्वेस्टमेंट मेड। फिलहाल इस वाले एग्जाम्पल में मैं नरेशन नहीं लिखता हूँ, पहले वाले वीडियोस में आपको ऑलरेडी नरेशन बता चुका हूँ, वही सेम नरेशन आने वाले, ठीक है। मेन फोकस आपका एंट्री पे होना चाहिए। और अमाउंट कैसे निकालते, तो अमाउंट कैसे आएगा, कितने शेयर्स थे हमारे पास, हमारे पास थे दो लाख शेयर्स थे, ठीक है, दो लाख शेयर्स एच के थे और हमने खरीदा था उसको ट्वेंटी रुपीज़ में, the cost of H was twenty, तो क्या आएगा, दो लाख शेयर्स है, टू लैक्स इंटू क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी। तो अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें तो आ रहा है दो लाख इंटू ट्वेंटी करेंगे तो आ रहा है चालीस लाख, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ फोर्टी लैक्स, ठीक है। उसके बाद दूसरे वाले सिचुएशन में हमारे पास थे एक लाख साठ हज़ार शेयर्स जिनको हमने खरीदा था, पहले शेयर्स देख लो वन पॉइंट सिक्स लैक्स और ख़रीदा है हमने थर्टी रुपीज़ में, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ थर्टी और मल्टीप्लाई करके चेक कर लेते हैं कितना वैल्यू आ रहा है, one lakh sixty thousand into thirty, तो आ रहा है फोर्टी एट लैक्स, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ फोर्टी एट लैक्स एंड फिर इन दोनों को प्लस करके बैंक के सामने लिख देंगे जो कि आ रहा है एटी एट लैक्स, ठीक है। नरेशन क्या आएगा, बीइंग इन्वेस्टमेंट मेड। अब हम लोग को डायरेक्टली देखो सेल तो हुआ है अगले साल, उससे पहले आ रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार अठारह। अब ये जो थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार अठारह आ रहा है इसके लिए हम लोग को एंट्री पास करनी है, ठीक है। तो एंट्री क्या पास करनी है, एक जो लॉस हो रहा है लॉस को रिकॉग्नाइज करना है और जो हमारा प्रॉफिट हो रहा है प्रॉफिट को रिकॉग्नाइज करना है। मैं आपको फिर से एक बार बता दूं, जर्नल एंट्रीज मैंने आपको लिखवाई थी, ये था हमारा इन्वेस्टमेंट परचेस करने का जर्नल एंट्री, करेक्ट। उसके बाद अगर आपके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो रही है तो जर्नल एंट्री क्या है, revenue account debit to P F D, ये याद रखना एट द एंड करते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च को, ठीक है। तो लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है हम लोग को एक, अ, शेयर्स में विच इज एच लिमिटेड, तो मैं लिख देता हूँ revenue account debit.
To PFD, provision for depreciation, short में लिख देता हूँ। कितने का लॉस हो रहा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो मेरे पास कितने शेयर्स है, मेरे पास है दो लाख शेयर्स, राइट। तो दो लाख इंटू वैल्यू कितना कम हुआ है वो चेक करना पड़ेगा। वैल्यू कम हुआ है, पहले था ट्वेंटी रुपीज़ का, अब हो गया नाइनटीन, मतलब एक रुपये से कम हो गया, राइट। तो हम लोग जाएंगे यहाँ पर दो लाख के सामने कितना लिख देंगे, इंटू वन, तो यहाँ पर आ जाएगा दो लाख, नीचे भी आ जाएगा दो लाख, ठीक है। एंड जो नरेशन हम लोग को पहले से पता है वही डालना है सेम टू सेम। उसके बाद आगे बढ़ते थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन को और एक एंट्री होने वाली है जो है प्रॉफिट की। प्रॉफिट की एंट्री कैसे होती है यहाँ पर देख लेते हैं। अगर मेरे मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट्स की क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है, इंक्रीज होने वाली है, तो हम लोग कौन से अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं, अनरियलाइज्ड एप्रिसिएशन रिजर्व अकाउंट, जिसको हम लोग शॉर्ट में यू ए आर करके डिनोट करते हैं, ठीक है। एग्जाम में फुल फॉर्म लिखना है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म नहीं। तो इसकी एंट्री क्या है, investment account debit to, uh, unrealised appreciation reserve account. तो यहाँ मैं जाता हूँ, क्या मेरे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो रही है, चेक कर लेता हूँ, या बढ़ रही है क्या। यहाँ पर जो मेरा एच लिमिटेड के बाद जो सी लिमिटेड का शेयर था वो थर्टी रुपीज़ का था, लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च को उसकी वैल्यू दो रुपये से बढ़ गई, दो रुपये से बढ़ गई तो प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है तो हम लोग को जर्नल एंट्री क्या करनी है, जर्नल एंट्री आएगी इन्वेस्टमेंट इन सी लिमिटेड, ठीक है, शेयर्स अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, और नीचे किसका नाम आएगा, अनरियलाइज्ड एप्रिसिएशन रिजर्व अकाउंट, ठीक है। कितने का प्रॉफिट हो रहा है, one lakh sixty thousand into कितना डिफरेंस है, डिफरेंस पहले थर्टी था, थर्टी से थर्टी टू हो गया, मतलब दो रुपये का फायदा हो रहा है। तो यहाँ मैं डाल देता हूँ दो रुपये, मल्टीप्लाई करेंगे एक लाख साठ हज़ार को, एक लाख साठ हज़ार इंटू टू, तो हो जाएगा तीन लाख बीस हज़ार। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ तीन लाख बीस हज़ार। क्या ये प्रॉफिट रियल में हो रहा है? नहीं। क्या ये लॉस रियल में हो रहा है? नहीं। ये नोशनल है कि अगर हम लोग आज के आज करते, अ, सेल तो हम लोगों का कितना प्रॉफिट होता, कितना लॉस होता, ठीक है। ये लॉस की एंट्री, ये प्रॉफिट की एंट्री। मैंने आपको ये भी बताया था कि लॉस अगर होने वाला है तो हम लोग उसकी एंट्री डायरेक्टली कर सकते हैं, बट प्रॉफिट जब तक होता नहीं है तब तक नहीं करते, इसलिए यहाँ पर मैंने रेवेन्यू अकाउंट नहीं लिखा है। लॉस होने पे रेवेन्यू अकाउंट डेबिट होता है, बट प्रॉफिट होने पे रेवेन्यू अकाउंट क्रेडिट नहीं करते हम लोग। थर्टी फर्स्ट मार्च को हाँ, रेवेन्यू अकाउंट क्रेडिट सिर्फ तब करना है जब एक्चुअल प्रॉफिट होगा, एक्चुअली जब हम लोग सेल करेंगे, ठीक है। तो ये वाली एंट्री हमको आता है, इसका नरेशन ऑलरेडी मैं आपको पहले वाले वीडियो में लिखा चुका हूँ, तो मैं वापस से यहाँ पर नहीं लिखना चाहता बिकॉज मेन नरेशन नहीं, एंट्री मेन है। तो हमारी तीन एंट्री हो गई। अब हमारा साल क्या हो गया, खत्म। साल खत्म होने के बाद अभी सबसे पहला काम हमको करना है, अभी हम लोग का जो साल नया आने वाला है उसका डेट आने वाला है फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार अठारह, जहां पर सबसे पहले हमको एंट्री क्या करना है, रिवर्स करना है, ठीक है। कौन सी एंट्री रिवर्स करनी है, लॉस की या प्रॉफिट की? प्रॉफिट की, ठीक है। तो इसकी जर्नल एंट्री क्या आएगी, अनरियलाइज्ड एप्रिसिएशन रिजर्व अकाउंट को हम लोग क्या कर देंगे, डेबिट, और नीचे कौन आ जाएगा, टू वापस से investment, investment in C limited shares, ठीक है, अमाउंट भी आएगा सेम, तीन लाख बीस हज़ार, तीन लाख बीस हज़ार। ये हमने क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया एंट्री। एक बार एंट्री रिवर्स कर दिया उसके बाद अभी कोई टेंशन नहीं है, अभी डायरेक्टली हम लोग क्या कर सकते हैं, परचेज सेल की एंट्री कर सकते हैं। थर्टी फर्स्ट मई को किया था आई गेस, या थर्टी फर्स्ट मई को हमने आ, सेल किया है, तो एक को लॉस में बेचा है, जिसको लॉस में बेचा है उसकी जनरल एंट्री क्या आएगी, लॉस में बेचेंगे तो पैसा हमारे पास आ रहा है, तो बैंक अकाउंट डेबिट, पैसा आ रहा है तो बैंक अकाउंट डेबिट, इन्वेस्टमेंट मेरे पास से जा रहा है तो लिख दूंगा to investment in H limited, ठीक है, शेयर्स। हमारे पास कितने शेयर्स थे, दो लाख शेयर्स थे, जिनका कॉस्ट था, जिनका कॉस्ट था ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ ट्वेंटी रुपीज़। हमने कितने में सेल किया, हमने सेल किया है दो लाख इंटू एक्चुअल सेल हमने किया है एटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो, तो मैं लिख देता हूँ अठारह पचास, एटीन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई करें तो आंसर आएगा दो lakh into eighteen point five zero, thirty seven lakhs, तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टी सेवन लैक्स, ठीक है। नीचे कितना आएगा, दो लाख इंटू ये करेंगे तो ये हमने पहले से करके रखा हुआ है, चालीस लाख आएगा, ठीक है। अब डिफरेंस कितना है और ये डिफरेंस कौन से अकाउंट में जाएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या यहाँ रेवेन्यू अकाउंट आने वाला है, देखो मैंने बेचा कितने में, चालीस लाख में, सॉरी मैंने बेचा कितने हैं, थर्टी सेवन लैक्स में, जबकि उसका कॉस्ट कितना था, फोर्टी लैक्स। फोर्टी लैक्स की चीज़ मैंने कितने में बेची है, फोर्टी लैक्स की चीज़ मैंने बेची है थर्टी सेवन लैक्स में, तो मुझे ना कितने का लॉस हो रहा है, तीन लाख का मुझे लॉस हो रहा है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ तीन लाख, ठीक है। जो लॉस हो रहा है उस लॉस को हम लोग को सस्पेंस अकाउंट में नहीं डालना है, ठीक है, सस्पेंस अकाउंट में नहीं, क्या लिखना है यहाँ पर, यहाँ पर आएगा loss on disposal of investment, ठीक है। जो लॉस होगा उसको कौन सा अकाउंट में डालते हैं हम लोग, loss of disposal of investment account, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ loss on disposal account debit. अब ये जो एंट्री हमने कर दी ये इन्वेस्टमेंट सेल की थी, अब इन्वेस्टमेंट सेल की हम लोग एंट्री कर चुके हैं, लेकिन थर्टी फर्स्ट मई को ही और एक एंट्री करनी है हम लोग को, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मई को और एक एंट्री करनी है, कौन सी चीज़ की, जो लॉस है नेट लॉस, उसकी एंट्री करनी है। देखो पीएफडी हमने पहले क्या किया था, क्रेडिट किया था, तो उसको क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो यहाँ पर पीएफडी हमने क्या किया था, क्रेडिट किया था, बराबर। तो इसको अभी मैं फिलहाल क्या कर देता हूँ यहाँ पर, डेबिट, ठीक है। कितने से डेबिट करना है, दो लाख से। लॉस पहले डेबिट हुआ था तो ये वाली एंट्री में क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, लॉस ऑन डिस्पोजल, ठीक है, ऑफ इन्वेस्टमेंट भी मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर कितना आएगा, तीन लाख, और डिफरेंस आ रहा है एक लाख। अब मुझे बताओ लॉस हमारा तीन लाख का या एक लाख का, सिर्फ एक ही लाख का है, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा हमारा रेवेन्यू अकाउंट, यहाँ पर मैं डाल दूंगा रेवेन्यू अकाउंट डेबिट, ठीक है। क्योंकि है ना 3 लाख में से 2 लाख का एंट्री हम लोग ऑलरेडी पहले बुक कर चुके हैं, जो लॉस है ना ऑलरेडी रेवेन्यू अकाउंट में जा चुका है, रेवेन्यू अकाउंट डेबिट कर चुके हैं ना ऑलरेडी। अगर मैं यहाँ पर भी रेवेन्यू अकाउंट डेबिट करूंगा 2 लाख, यहाँ पर ये सेल, यहाँ पर भी अगर मैं रेवेन्यू अकाउंट लिख दूंगा तो 3 और 2 5 लाख का लॉस हो जाएगा, जबकि लॉस सिर्फ 3 लाख का है। 3 लाख में से 2 लाख की एंट्री पहले से हो चुकी है, तो जो एक्स्ट्रा 1 लाख है ना उसी की एंट्री हमको करनी थी। इसीलिए हम लोग पीएफडी का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग नेट लॉस यहाँ पर कर सके, ठीक है। ओके, सो ये तो हो गई हम लोगों की, अ, लॉस की एंट्री। एक एंट्री और है सम के अंदर, which is of investment sold at profit. Profit में बेचेंगे तो कोई टेंशन ही नहीं है, डायरेक्टली क्या कर देना है, प्रॉफिट में हम लोग सिर्फ एक ही एंट्री करते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट, एक लाइन छोड़ के इन्वेस्टमेंट बेचा है तो इधर investment in C limited, uh, shares account credit हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आएगा 48 लैक्स का था इन्वेस्टमेंट, ठीक है। कैसे पता चला 48 लैक्स का था? देखो फर्स्ट एंट्री चेक कर लो, फर्स्ट एंट्री में हमारा कॉस्ट दिया ना, कितना दिया 48 लैक्स। हमने कितने में सेल किया, हमने सेल किया एक लाख, अ, साठ हज़ार शेयर्स इनटू हमने सेल किया है 33.50 में, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ 33.50। तो अगर मल्टीप्लाई करें एक लाख साठ हज़ार इंटू thirty three point five zero तो आ रहा है fifty three lakh sixty thousand. तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ fifty three lakh sixty thousand. अब डेबिट ज़्यादा है, क्रेडिट कम है, प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, प्रॉफिट हो रहा है तो माइनस कर देता हूँ 48 लैक्स, पता चल जाएगा कितने का प्रॉफिट है। फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट है जो मैं यहाँ लिख देता हूँ। फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड का क्या आ रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। अब ये एक्चुअल प्रॉफिट है जिसको मैं रेवेन्यू अकाउंट में डाल सकता हूँ, तो यहाँ आ जाएगा रेवेन्यू अकाउंट, ठीक है। ये एक्चुअल प्रॉफिट था जो मैंने रेवेन्यू अकाउंट में डाल दिया, ठीक है। क्या इसके आगे और कोई एंट्री आएगी? नहीं, ये लास्ट एंट्री थी हमें, ठीक है। तो सिर्फ दो एंट्री करनी थी परचेज सेल की, बिकॉज लेकिन ईयर एंड होता है तो ईयर एंड में ना कई सारी कैलकुलेशंस करनी पड़ती है, मार्केट वैल्यू में एडजस्ट करना पड़ता है हमको इन्वेस्टमेंट्स, जो यहाँ पर मैंने किया, ठीक है। सो ये एंट्री बिल्कुल पहले वाले वीडियो में हमने जैसे किया था वैसे था, सिर्फ इन्वेस्टमेंट्स का नाम अलग था, थोड़ा वैल्यूज अलग थी, बट करने का तरीका बिल्कुल सेम था। यहाँ पर मेरा इंटेंशन था कि ये जर्नल एंट्रीज आपको समझ में आ जाए। इसी चैप्टर के अंदर कुछ और भी जर्नल एंट्रीज है किसी और पार्ट से रिलेटेड। ये जो जर्नल एंट्री थी ये परचेज सेल से रिलेटेड था, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।